स्टूडेंट्स, इस लेक्चर में हम पढ़ेंगे tension and acceleration in a string when two bodies attached to the string are doing vertical motion. जब दो बॉडीज़ को एक रस्सी के साथ अटैच किया गया और वो दोनों Vertical Motion कर रही हों तो उस केस में जो रस्सी में Tension प्रोड्यूस होगी और बॉडीज़ में जो Acceleration प्रोड्यूस होगा वो हमने इस लेक्चर में फाइंड करना है। सबसे पहले अगर हम Tension की डेफिनेशन देखें तो tension may be also termed as tightness in a string. जब भी किसी रस्सी को खींचते हैं तो उसमें जो टाइटनेस प्रोड्यूस होती है उसको कहते हैं Tension. सो, अगर हम इसकी प्रॉपर डेफिनेशन देखें तो Tension की डेफिनेशन इस तरह से की जाती है कि the force exerted by the string on the body when it is subjected to a pull. यहाँ पे अगर हम इस डायग्राम को देखें, इस डायग्राम में हमने इस डोरी के साथ एक मैस लटकाया हुआ है। अब मैस को जब हम नीचे लटकाएंगे तो मैस का वज़न नीचे की तरफ अमल करेगा, जिसकी वजह से रस्सी जो है वो टाइट हो जाएगी। अब इस टाइटनेस की वजह से रस्सी इस मैस के ऊपर फोर्स लगाएगी, जिसको यहाँ पे हमने शो किया है Tension के ज़रिए। सो, जितनी टाइटनेस ज़्यादा होगी इस डोरी में या रस्सी में, उतनी Tension भी ज़्यादा होगी। टाइटनेस को भी हम Tension के तौर पे यूज़ कर सकते हैं। सो, अगर हम यहाँ पे इस डायग्राम के मुताबिक देखें तो tension is a reaction force, क्योंकि एक्शन फोर्स हमारे पास वेट है जो कि नीचे की तरफ अमल कर रहा है, उसकी वजह से रस्सी में Tension प्रोड्यूस हो रही है, जिसको हम कहेंगे कि ये रिएक्शन फोर्स है। So tension is a reaction force. अब यहाँ पे जो मेन टॉपिक है हमारा वो है vertical motion of two bodies attached to the ends of a string that passes over a frictionless pulley. हमने दो बॉडीज़ की Vertical Motion को यहाँ पे स्टडी करना है, जिसमें वो दोनों एक रस्सी के एंड से बांधी गई हैं और वो एक फ्रिक्शनलेस पुली के ऊपर से पास कर रही हैं। अब यहाँ पे two bodies A and B of masses M one and M two respectively, यहाँ पे दो बॉडीज़ हैं हमारे पास, एक बॉडी ए है और दूसरी बॉडी बी है। बॉडी ए का मैस है एम वन और बॉडी बी का मैस है एम टू, और इन दोनों को हमने बांधा हुआ है एक रस्सी के दोनों किनारों से। अब यहाँ पे अगर हम देखें तो अब यहाँ पे अगर हम गौर करें तो M one is greater than M two, क्योंकि जो बॉडी ए है वो साइज़ में बड़ी है और बॉडी बी साइज़ में छोटी है। सो इस वजह से बॉडी ए का मैस यानी कि एम वन वो बड़ा होगा एम टू से। एम वन ज़्यादा इसी वजह से बॉडी ए जो है वो नीचे की तरफ मूव करेगी और बॉडी बी ऊपर की तरफ मूव करेगी, क्योंकि ये दोनों एक ही रस्सी से कनेक्टेड हैं और दोनों की motion at the same time हो रही होगी। जैसे जैसे बॉडी ए नीचे की तरफ जा रही होगी वैसे वैसे बॉडी बी ऊपर की तरफ जाएगी। सो, अब यहाँ पे जो चीज़ नोट करने वाली है वो ये है कि both the bodies will have same acceleration, क्योंकि दोनों बॉडीज़ एक ही रस्सी के साथ कनेक्टेड है और जितनी Acceleration से बॉडी ए नीचे की तरफ जाएगी उतनी ही Acceleration से बॉडी बी ऊपर की तरफ जाएगी। सो दोनों का Acceleration सेम होगा, डायरेक्शन दोनों की अपोजिट होगी लेकिन वैल्यू दोनों की सेम होगी।
और दूसरा पॉइंट है कि tension T will be same throughout the string. अब क्योंकि दोनों बॉडीज़ जो हैं वो रस्सी के साथ लटकाई हुई हैं हमने, तो जाहिर सी बात है रस्सी के अंदर Tension प्रोड्यूस होगा, लेकिन इस साइड का और इस साइड का Tension दोनों आपस में बराबर होंगे क्योंकि रस्सी जो है वो हमारे पास एक ही है, तो Tension भी हमारे पास दोनों साइड्स पे सेम होगा। सो, दो पॉइंट्स जो हैं वो ये हैं कि दोनों बॉडीज़ का Acceleration भी सेम होगा और सारी रस्सी में हर पॉइंट पे जो Tension होगी वो एक जैसी होगी। ऐसा नहीं होगा कि बी वाली साइड पे Tension कम हो और ए वाली साइड पे Tension ज़्यादा हो, बल्कि दोनों Tension सेम होंगी और दोनों बॉडीज़ का Acceleration भी सेम है। अब अगर हम बॉडी ए के ऊपर नेट फोर्स फाइंड करना चाहें तो अगर हम यहाँ पे ऑब्जर्व करें तो बॉडी ए के ऊपर टोटल दो फोर्सेस लग रही हैं। बॉडी ए का वेट नीचे की तरफ और Tension टी ऊपर की तरफ, ये दोनों फोर्सेस जो हैं वो बॉडी ए के ऊपर अमल कर रही हैं। अब अगर हम इन दोनों को कंबाइन करते हैं, इनको सम करते हैं, तो हमारे पास इसके ऊपर लगने वाली नेट फोर्स हासिल हो जाएगी। सो, हम नेट फोर्स को अगर यहाँ पे एफ से शो कर दें तो वो बराबर होगी डब्ल्यू वन माइनस टी के। डब्ल्यू वन में से टी को माइनस क्यों किया? क्योंकि डब्ल्यू वन का मैग्नीट्यूड ज़्यादा है, डब्ल्यू वन ज़्यादा है, इसी वजह से बॉडी नीचे की तरफ मूव कर रही है और Tension टी कम है। और क्योंकि इन दोनों की डायरेक्शन एक दूसरे के ऑपोजिट है, लिहाजा हमने डब्ल्यू वन को पॉजिटिव कहा है क्योंकि उसकी डायरेक्शन मोशन की तरफ है, और टी जो है उसको हमने कह दिया है नेगेटिव। सो यहाँ पे नेट फोर्स की इक्वेशन आ जाएगी F is equal to W one minus T. अब net force according to second law of motion हमें पता है F is equal to M A होता है। अब क्योंकि हम बॉडी ए की बात कर रहे हैं जिसका मैस एम वन है, लिहाजा F is equal to M A में हम एम के साथ वन लगाएंगे तो ये आ जाएगा एम वन ए, यानी कि यहाँ पे ये शो कर रहा है मैस वन। और डब्ल्यू की जगह हम यहाँ पे लिख सकते हैं कि as W is equal to M G, so W one is equal to M one G. तो यहाँ पे हमने डब्ल्यू वन की जगह एम वन जी लगा दिया और Tension एज it is, ठीक है। तो ये हमारे पास इक्वेशन आ गई M one A is equal to M one G minus T, जिसको हमने कह दिया इक्वेशन नंबर वन। अब अगर इसी तरह हम बी बॉडी के ऊपर लगने वाली नेट फोर्स निकालें तो वो भी नेट फोर्स को हम एफ से अगर शो करते हैं तो वो आएगी टी माइनस डब्ल्यू टू। अब यहाँ पे बॉडी बी की अगर हम बात करें, इसके ऊपर भी दो फोर्सेस अमल कर रही हैं, एक Tension और एक उस बॉडी का वेट। लेकिन यहाँ पे क्योंकि बॉडी ऊपर की तरफ मूव कर रही है, इसकी वजह से हमें पता है कि Tension यहाँ पे ज़्यादा है और वेट कम है, क्योंकि जिस फोर्स की वैल्यू ज़्यादा होती है बॉडी उसी डायरेक्शन में मूव करती है। तो Tension की वैल्यू ज़्यादा है और वेट यहाँ पे कम है, तो हम Tension में से वेट को माइनस कर देंगे। और Tension यहाँ पे हम पॉजिटिव ले रहे हैं क्योंकि Tension की डायरेक्शन मोशन की डायरेक्शन की तरफ है, तो Tension माइनस डब्ल्यू टू। अब F की और डब्ल्यू टू की यहाँ पे अगर हम वैल्यू लगाएं तो क्योंकि बॉडी B की बात हो रही है तो F की जगह आ जाएगा एम टू ए, क्योंकि बॉडी B का मैस था एम टू।
So F is equal to M A यानी कि M two A, tension as it is, और डब्ल्यू टू की जगह हमने लिख दिया एम टू जी। सो इसको हमने नाम दे दिया इक्वेशन नंबर टू का। अब ये हमारे पास है net force on body A और ये है net force on body B. अब इन दोनों इक्वेशन को यूज़ करके हमने Tension की वैल्यू और Acceleration की वैल्यू निकालनी है। सो, पहले अगर हम Acceleration की वैल्यू निकालना चाहते हैं तो उसके लिए हमें इन दोनों इक्वेशंस में से Tension को ख़त्म करना पड़ेगा, यानी कि Tension को एक्सक्लूड करना पड़ेगा। तो Tension अगर हम देखें इस इक्वेशन में पॉजिटिव है और इस इक्वेशन में नेगेटिव है। अगर हम इन दोनों को ऐड कर देते हैं तो नेगेटिव की Tension और पॉजिटिव की Tension आपस में एक दूसरे को कैंसिल कर देंगी। सो हमारे पास सिर्फ Acceleration रह जाएगा। सो अगर हम इक्वेशन वन और टू को ऐड कर दें, यानी कि एडिंग इक्वेशन वन एंड टू, तो हमारे पास आ जाएगा दोनों की लेफ्ट हैंड साइड को हम एक साइड पे ऐड कर देंगे और दोनों की राइट हैंड साइड को भी हम अलग से ऐड कर देंगे। तो ये आ जाएगा M one A plus M two A, यहाँ पे दोनों की लेफ्ट हैंड साइड को हमने ऐड कर दिया, और इधर आ जाएगा M one G minus T, ये इधर की राइट हैंड साइड, और plus T minus M two G, ये इक्वेशन टू की राइट हैंड साइड। ठीक है, अब यहाँ पे ये वाला माइनस की Tension और प्लस की Tension जो थी इन दोनों ने एक दूसरे को कैंसिल कर दिया, तो हमारे पास इक्वेशन आ गई M one G minus M two G. ठीक है, क्योंकि ये वाली जो दोनों Tension है अब ये ख़त्म हो गया और ये जो लेफ्ट हैंड साइड थी ये एज it is आ गई है। ठीक है, अब इन दोनों टर्म्स को अगर हम देखें तो यहाँ पे हमारे पास दोनों में से Acceleration कॉमन है, और इधर अगर हम देखें तो यहाँ पे हमारे पास जी यानी कि ग्रेविटेशनल Acceleration कॉमन है। तो हमने जब दोनों को कॉमन ले लिया तो यहाँ आ जाएगा M one plus M two into Acceleration और यहाँ आ जाएगा M one minus M two into G. ठीक है, अब हमने Acceleration की वैल्यू फाइंड करनी है तो इसके लिए हम क्या करेंगे, ये जो bracket M one plus M two वाली इसके साथ मल्टीप्लाई हो रही है इसको हम इक्वेशन की दूसरी साइड पे ले जाएंगे। अब जब इक्वेशन की दूसरी साइड पे लेके जाएंगे तो यहाँ पे ये पहले मल्टीप्लाई हो रही थी, इस तरफ आके ये डिवाइड हो जाएगी। सो इक्वेशन हमारे पास बन जाएगी Acceleration is equal to M one minus M two, जो कि ये हमारे पास मौजूद था, divided by M one plus M two, जो कि यहाँ से हम दूसरी तरफ लेके आए हैं, और साथ जी जो है वो एज it is आ गया। तो ये फॉर्मूला हमारे पास आ गया है Acceleration कैलकुलेट करने के लिए। अब यही Acceleration बॉडी ए की भी होगी और यही Acceleration बॉडी बी की भी होगी। सेकंड चीज़ हम फाइंड करना चाहते हैं Tension। Tension फाइंड करने के लिए हमारे पास वही दोनों इक्वेशन मौजूद हैं, नेट फोर्स ऑन बॉडी वन और नेट फोर्स ऑन बॉडी टू, यानी कि बॉडी ए और बॉडी बी की। सो Tension के लिए हम क्या करेंगे, इक्वेशन टू को डिवाइड कर देंगे इक्वेशन वन से। So left hand side left hand side से डिवाइड हो जाएगी और right hand side right hand side से डिवाइड हो जाएगी। तो यहाँ पे हमारे पास आ जाएगा एम टू ए, यानी कि ये इक्वेशन टू की left hand side divided by M one A, इक्वेशन वन की लेफ्ट हैंड साइड, ठीक है। तो ये हमारे पास ये टर्म आ गई और इस साइड पे भी जब हम राइट हैंड साइड को इसकी राइट हैंड साइड से डिवाइड करेंगे तो ये आ जाएगा T minus M two G, ये एज इट इज़ आ गया, और डिवाइडेड बाय इक्वेशन वन की राइट हैंड साइड यानी कि M one G minus T. अब ये हमारे पास एक इक्वेशन आ गई है जिसमें हमने दोनों इक्वेशंस को डिवाइड कर दिया। अब इसको फर्दर सॉल्व करने के लिए हम इन दोनों को क्रॉस मल्टीप्लाई कर देंगे, यानी कि ये वाली जो टर्म है ये उधर जाके मल्टीप्लाई हो जाएगी और एम वन ए इधर आके मल्टीप्लाई हो जाएगा। सो यहाँ पे हमारे पास इक्वेशन बन जाएगी, ये M one G minus T जब उधर जाएगा तो ये आ जाएगा M one G minus T multiplied by M two A, ठीक है। इसी तरह ये एम वन ए भी इधर जाके जब मल्टीप्लाई हो जाएगा तो ये आएगा M one A multiplied by T minus M two G. अब नेक्स्ट स्टेप में हमने क्या करना है, इस एम टू ए को इन दोनों टर्म्स के साथ बारी बारी मल्टीप्लाई करना है। तो जब इसको हम पहली के साथ करेंगे मल्टीप्लाई तो ये आ जाएगा M one M two A G, okay, M one M two A G मैंने ज़रा अरेंज करके लिख लिया। और जब टी के साथ करेंगे तो ये आ जाएगा एम टू ए और साथ आ गया टी। यही काम हमने इस साइड पे भी करना है कि एम वन ए को इन दोनों टर्म्स के साथ मल्टीप्लाई करना है, तो ये आ जाएगा M one A T minus M one M two A G, ठीक है। तो यानी कि हमने क्या किया, एम वन ए को इन दोनों के साथ बारी बारी मल्टीप्लाई किया तो हमारे पास ये दोनों टर्म्स आ गई हैं। अब अगर हम गौर करें तो इस तरफ की जो दोनों टर्म्स हैं उसके अंदर Acceleration मौजूद है और इधर भी अगर हम देखें तो इन दोनों टर्म्स में भी Acceleration मौजूद है, तो यहाँ से भी हम Acceleration कॉमन ले लेंगे और इधर से भी Acceleration कॉमन ले लेंगे। तो जब Acceleration कॉमन ले लिया हमने तो ये बन जाएगा M one M two G minus M two T, और इन दोनों से Acceleration कॉमन लेके ये बाहर आ गया। इस साइड से भी जब हमने Acceleration कॉमन ले लिया तो ये हमारे पास आ गया A into M one T minus M one M two G. अब ये Acceleration और ये Acceleration एक दूसरे से कैंसिल हो गए और पीछे इक्वेशन हमारे पास रह गई M one M two G minus M two T, और इधर भी हमारे पास जो ब्रैकेट के अंदर वाली टर्म थी सिर्फ वो रह जाएगी M one T minus M one M two G. अब हमने करना क्या है कि अब यहाँ पे अगर हम देखें तो एक टर्म में जी है, एक में टी है, इधर भी एक में टी है, एक में जी है। तो हमने टी वाली दोनों टर्म्स को एक साइड पे कर लेना है और जी वाली दोनों टर्म्स को एक साइड पे कर लेना है। तो जब टी वाली दोनों एक साइड पे की तो ये आ जाएगा M one T plus M two T, और इधर से ये वाली जो दोनों टर्म्स थी इनको जब हमने इकट्ठा किया तो ये आ गया M one M two G plus M one M two G, क्योंकि ये एम वन एम टू जी जो है ये भी M one M two G है और ये भी एम वन एम टू जी है, तो ये दोनों आपस में प्लस हो गई और ये एम वन टी और एम टू टी आपस में प्लस हो गई। सो अब इन दोनों में से टी हम कॉमन निकाल सकते हैं। सो जब टी कॉमन लेंगे तो ये पीछे रह जाएगा M one plus M two और साथ आ गया टी। अब यहाँ पे ये वाली जो दोनों टर्म्स हैं M one M two G और ये एम वन एम टू, ये दोनों सिमिलर टर्म्स हैं, तो इसके साथ हम क्या करेंगे, जब दोनों को प्लस किया तो ये बन जाएगा two M one M two G, क्योंकि ये दोनों सेम थी तो ये साथ इनके टू आ गया।
अब यहाँ पे हमने फाइंड करनी है Tension. सो Tension को अगर हम अलहदा कर लें तो M one plus M two जो इसके साथ मल्टीप्लाई हो रहा है इक्वेशन की दूसरी साइड पे आके डिवाइड हो जाएगा। सो Tension का फॉर्मूला हमारे पास हासिल हो जाएगा two M one M two G divided by M one plus M two, यानी कि ये जो M one plus M two थे ये इधर आके डिवाइड हो गए, तो हमारे पास ये जो है फाइनल इक्वेशन आ जाएगी Tension के लिए। अब यही Tension इस साइड पे भी होगी डोरी के और यही Tension इस साइड पे भी होगी, क्योंकि हमने कहा था कि सारी की सारी String में जो Tension की वैल्यू है वो सेम है, जो कि है two M one M two over M one plus M two multiplied by G. So ये आ गया हमारे पास Tension का फार्मूला। सो उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो इसको लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें अगर अभी तक नहीं किया तो, और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि अगली आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशन भी आपको मिलते रहें। वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करें ताकि वो भी इससे फ़ायदा हासिल कर सकें। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।